की पूरे एशिया के नंबर वन यूट्यूबर है प्लीज देव एनरजेटे के इंवावडाई काम केरी मिनाथी आपको ना पहले नींद आ रही ती है इतना वुणा मेरी पूरी नींद उड़ गई है आप बताईए आप लोगे माइन में किसी के माइन में कोई कुछिशन है जो आप कहरी से पूछना चाहते है सर जब आप लाइव स्ट्रीम कर रहे थे तो रेंड अमली बंदों ने आपसे पूछा था लाइव स्ट्रीम में सर आप संधी पहांसरी के शो में कब जा रहे हो तो आपने गा था इसके लिए मुझे पहले डिप्रेशन में जाना पड़ेगा तो मैं कोशन इस राइट ना यूर इंडिप्रेशन होगा तभी में आऊंगा तो अभी मैं डिप्रेशन में हूँ और अपना इलाज कराने ही यहां पे आया हूँ आपसी कोसुन था आप जएसर जिए जिनकी की वीडियो बनाते हो तो वह पहले और जद़ेस्टेफ्ई कर शयाते लाइफ श्वश्वाब को यू सवाल जवाब हैं थे अरगे सवाल है किया कभी इसे ने सामने से आपको बोला है कि गुश्जों। करो बोलते होंगे I am sure बहुत लोग बोलते हैं तो आप करते हों? नहीं अगर उसकी हरकते बहुत बढ़िया हैं तो मैं कर दूगा नही है तो पिर जाने देता हूं मैं जादेतर वही होता है जो लोग बोल रहे होते कि आमें रोश्ट करो उनका इतना सही होता नहीं है और जिन लोग का सही होता है वो इतना भूलते नहीं है Thank you, sir Sir, मेरा YouTube पे चैनल है मैं officially सॉंग डालता हूँ दो-तीन मेने पैसे करते रहता हूँ Spy Music करके मेरा चैनल आद प्लीज आगर वो कर, सुस्क्राइब कर वा देशा मैं तेरे को एक चीज बताऊँगा अगर मैंने कर दिया तेरे हो जाएंगे, तेरे एक लाग भी हो जाएंगे लेकिन तेरे व्यूस उतनी ही आएंगे कोई बात नहीं, सर मैं मैंनत करता रहूंगा समझा नहीं तू मुझे कमाना है मुझे लोगों का प्यार चाहिए ठीक है, मैंने तेरे सब्सक्राइबर बढ़ा दिये क्यारी ने तो आकर सब्सक्राइबर बढ़ा दिये बट उसके बाद तेरा चैनल डेड हो जाएगा तेरे को मंजूर है नहीं, सर तो कमाना भाई तो कैसे हो आप लोग? तो कैसे हैं आप लोग एक मिठास भी और साथ में वोगी है आटिट्यूड भी है बिल्कुल बिल्कुल तो कैसे हैं आप लोग? सर मेरा कुच्चिन यह है कि यह जो रोस्ट करने का आइडिया है यह आपको कैसे आया मतलब स्टार्टिंग कुछ और भी था या फिर आपका ये विजन अक्लियर था पहले से ही कि आपको 여기서 kard है जब मैंने इसको स्टार्ट किया था ना तो मैंने गलिए से स्टार्ट की थि वाले days में मैंने एक वीडियो डाली थी तो उसका कुछ ऐसे hot bhabi गर के नाम था वो आपकी पहली roast वीडियो थी वो पहली roast वीडियो थी मैं उसमें क्या था किसका roast किया था अपने उसके अंदर ऐसे था सर जो YouTube पे ऐसे hot bhabi hot नहीं कह रहा हूंगा अजय कि आप you दूसर पतीम में एसे जो बात्शा मंद्धा जो आप अकेले में देखते थे Nain कर दिया कर दिया ना 12 तो कर दिया धाले मी देखते ते शहर हमारे दोस्हथिं होते हैं साहत में देखते थे कि अभ साहत॥ में देखए दे फिर मैंने एक S.E.C. वीडियो थी और उसके अंदर लिटरली कुछ भी नहीं था ना उसके अंदर ऐसे आप गरम हो रहे ना उसमें ठंडे हो रहे तो मैंने गहाई इसको तो पकड़ना पड़ेगा तो मैंने ऐसी अपना जो मैं गेमिंगी वीडियो बनाता था उसके साथ कमभाईन कर गरें वो बना दी बना योगेम खेल रहे थे और आवाज थी और पीछे आवाज थी तो उससके जितनी मेरी पहली वीडियो थी उस स्टाइम पर उसे ट्रिपल विवीज आगए तो मैं चाब बहुँ पकड़ो इसको तो मैंने चालू कर दिया लेकिन मेरा आस सच एम जो अभी भी मैं काऊंगा मेरा एम गेमिंग यह कि मेरे को गेमिंग को आगे लेके जाना है और यह जो है यह एक जरीह क्योंकि सब अभी गेमिंग को एकसेप्ट नहीं करते है उसमें तो पहले बताओं तो उस वक्त क्या गहते हैं मैं क्या गहते हैं अपने म्यूजिक पर ज्यादा ध्यान दे रहा था वेड़ देगी भी ती लेकिन मैंने का था यह छोड़ो इसको कोई पॉइंट निया फिर मैंने वो वीडियो दुबारा देखी फिर वह बहुत गुसा है यार यह तो गलत बाते कर रहा है बहुत गलत बाते कर था न आएक की मतलब आप अच्छे बन रहे हो लेकन अट थे सेम जो उसके पीछे की जो वो है ना क्या कहते हैं जोगलापन है जो विलकुल सही पकड़े है इंटेंशन नीयत हाँ वह मेरे को बहुत उसने गुस्ता दिल आया फिर मैंने बना नीचाल करी तो पहले न मैंने जब मैं बना रहा था उस वक स Craig 3-4 बार वो वीडियो बना ली लेकिन मेरे को न वहनी मिल रहा था जो मेरे को चाहिए था उशन्य से वह उतनी रोण ज़न शनी आदी थी फिर मैंने कहा कि चालो काम करते दो-तीन दिन का break लेते हैं मैंने वो break लिया और उसके बाद में दुबारा बैठा और अपने आप ही बस आधे dialogues मैं कहूंगा मैंने आधे लिखे हैं और आधे feel-feel पे अपने आप आगए हैं उस वक्त पे फिर उसके बाद मैंने अपने क्या कहते हैं मेरा बड़ा भाई है उसको दिखाई थी यह वाली वीडियो तो उसको वो पहली वीडियो होगी जो उसने कहा था कि मेरे कोई दुबारा देखनी है तो उसको देखके मेरे हाथ पर काप उठे थे मैंने का ऐसा तो आज तक नहीं हुआ और फिर जो हुआ वो तो मैं पता ही है तो तभी जो कि मेरा उसे ही है था कि तो टॉपिक चल रहा है ना ऐसे वह वाले क्रियेटर्स और यह वाले क्रियेटर्स के वीज में एक खतम हो जाए बस एक फुल स्टॉप लग जाए तो तभी मैंने वो टाइटल दी एंड रखा था उस पर और उसके बाद आई थिंग यलगार भी उसके बाद आये था यलगार उसके बाद आया था और यह वाले क्योंकि एक वाले को पता था कि उस वग्ड़ी बनाऊंगा लोग देखेंगे जो कि बहुत बड़ी बात है यह बहुत बड़ी लक्शिरी है कि आपको वो चीज़ बनाने को मिल रही है जो लोग भारी संख्या में देखने वाले हैं तो जब आपके पास वो मोटिवेशन होती है ना तो सर मैं बता रहा हूं उस वक्त आपके भी जरूत नहीं पड़ी कि वैसे भी बना दूंगा वो मैं अचो वैसे और लाइटर नोट कभी ऐसा हुआ कि कभी एक्चुल में आपको मेरी जरूत पड़ी हो यानि की मूडूर खराब वो तो होता रहता है सर मैं मैं क्या करता हूं मैं ऐसे तीन मिनट देखता हूं जहां पर मैं जादे तर आपकी मुस्कुराहट पर मेरा फोकस होता है उसको देखके मेरा मन करता है मैंने का चलो अब यह बस बहुत हो गया मेरे को अब और देखना है और जिंदगी में कुछ उखाणना है और उसी से ही वही जोश आ जाता है जैसे आप दो तीन क्वेश्चन आप इतनी और अगर आप इनकी बाते बीच में छोड़ दोगे जाड़ना की क क्योंकि ट्रॉंचन फान छोटा होता दैना यौक जा आप बोल रहे होते हो अगर आपकी बीच में छोड़ दूगाना मैं भात तो मेरे को समझमी निआ प्क्या कभ्यो material मुआ पु下ऊ है आप यह क्यों इसके पीछे आपको क्या-क्या फेस करना पड़ता है, जैसे लाइक, दमकी वगएर आपके पास आती हो, और रूल्स वगएरा, जैसे आपना किसी को रोष्ट किया, तो आपकी कंप्लेन वगएरा करते हैं वो, और आपको मतलब काफी सारी प्रॉब्लम का वो करना पड़ता ह होगा सामना, तो आप उनको कैसे फेस करते हो, सर, चादी चौड़ी करके, सर, एक कुस्टन और पूछ सकता हूं, बिलकुल पूछ, सर, आपकी कोई गल्फ्रेंड है, देख भाई, मैं तुझे बताता हूं, इन चक्करों में ना तू पढ़ ना मेर को पढ़ने दे, मेर से बहुत लोग है, सर, जब मैं स्प्रीम करता हूं, तो लोग बहुत पुछते हैं कि, सर, क्या किते हैं, एक लड़की पटवा, तो लड़की पटवा जो, मुझे इतना गुस्ता था, मैंने का, तू पहले मुझे पटवा दे, मैं तेरे को फेस्टा हूं, मेरा भी कुस्तर नहीं है, और बहुत सारे लोग का होगा, कि अगर हम लोग एक डेट फिक्स करें, कि अगले पांस साल के अंदर, अगर हम लोग भी वहाँ पर बैठना चाहें, तो कैसे पॉस्पल होगा, बहुत सर, मेरे को बता दीजिए, कैसे हो सकता है, यह कि अगर मैं भी आज की डेट में सर, ओनेश्टली वह बात है कि आज की डेट में जो कॉंपटीशन है, वह बहुत जादा है, जितना जब हमने स्टार्ट किया था तब था, वह तो फैक्ट है, कितना आप कितना ही कर लो, आप अवोइड नहीं कर सकते हो, और यह भी फैक तो अगर आपको बहुत बड़ा बनना है, बहुत विशाल बनना है, तो आपको ऐसा कुछ करना होगा, जो भी तेरे दिमाग में बहुत क्रेजी चीज़ आती है न, और तू कहता है यह तो यार नहीं कर सकते, तेरे को वहीं करनी है, सही बताँ तो, तो वह करेगा ना, तो अपने आप वो ग्रोथ होगी, एक बहुत बड़ी बात बोली अभी कहरी ने, जहां पर यह लगे ना, कि यार यह काम मैं नहीं कर सकता, या यह तो नहीं हो सकता, वो ही करना चाहिए, क्यों, क्योंकि सबको यही लग रहा है, जैसे कई तरह के आईडियाज आते हैं, उसमें as a creator, यह आएगा मैंड में, चल मैं यह कर लेता हूँ, तो जो पहला idea आ रहा है न, वो बिल्कुल मत करना, क्योंकि वो सबके मैंड में आ रहा है, कि इनके जैसा roaster बन जाता हूँ, इनके जैसा motivational speaker बन जाता हूँ, इनके जैसा वो बन जाता हूँ, इनके जैसा वो बन जाता और वो छोड़ देते हैं अब अगर कोई कर गया तो वहाँ पे फिर भी पोटेंशल है वहाँ पे फिर भी स्कोप है चांस है एक और चीज़ा सर मैं मानता हूँ कि लोग अपने आपको जज बहुत करते हैं बनाने से पहले न कुछ भी कि अरे आर यह ऐसा होगा यह लोग देखेंगे वैसे लोग देखेंगे तो एक बहुत ही न अपने आप से यह डिसकंफर्ट चलता रहता लोग का जोगी मैं कहूंगा कि बच्चों में इतना नहीं होता बड़ जैसे जैसे आप बड़े होते हो न यह चीज मैंने भी रिलाइस करी है कि पहले मैं जितना अपने आपको जज नहीं करता था आप मैं जाधा करता हूं तो वो मिरको जानमूच के हटाना पड़ता है फिल्टर ताकि वापिस वही क्या करते है बत्तम इजी आ सके बहुत जरूरी है मैं मानता हूं अगर आपको कोई वैसा भी काम जो आप कुछ बड़ा वैसा भी करना चाहरे हो तो आपको यह बहुत जरूरी है कि आप अपने आ लेकिन आपने का तब पैसे से बहुत उपर अड़िया हूं लेकिन मेरे पास एक रुपे भी नहीं है तो खाना पीना रहना वो सब कैसे होता है कैसे आपकी वीडियो देखने के बाद में मैं जिससे बोलता हूं तो मेरी हेल्प होती है एक पर में आप कहीं बैठे हो सड़क पे आपके साथ में कोई बैठा है उसको पहले आपने मेरी वीडियो दिखाई है देख लो भाई यह कह रहे है शेयर विद दोस हूं इस रुप कि वीडियो देखकर के मैं जब जंगल में जाता हूं कहीं भी जाता हूं तो यह सब अपने ही है एक मिनिट एक मिनिट देखो एक तो जंगल जिसकी बारे में मैं बात करता हूं अपने सेशन में एक जंगल है जिसकी बारे में यह बात करते हूं में बिलीव इन्यु रहे हैं, आप दोनों मेरे सामने बैठे हों, मतलब मैं कैसे बिलीव करों मुझे पिंच करो प्लीज आके, मैं क्या हो नहीं सर्हडु अब करों कि सुब्सक्राइब जा प्लीज करों जावश्न, जावश्न, आञ रेड़, नाजाओ, ऐलाओ, आजाओ, अलाओ. ठीक नहीं हिंप लृविदी है जाहँ आखिए, मेरे नाकून है नी थिमें.. भई, मैं रिखाएं!!! आरी बाइ., तो अलाओ बदतीमटष्ज़्स चाहेँ sayaar, सब्सक्राइब दोनों से है पले तो क्यारी मेरा अडिया आप सर आपसे है कि जैसे सब को बता है कि 2020 मैंगेस आपने इक रोश कर दा तिक टॉक पर सब को ही वह पता है तो मैं उन शक्स का नाम नहीं लूगा I don't wanna mark it for that तो सर लाइक वो वीडियो आपके टार्गेट बन गे थी लाइक टार्गेट इन दे संस उसने बहुत एक रिकॉर्ड आइगेस 20 मिलियन लाइक्स आपको उसमें मिले दे अरे नहीं इतरे लाइक्स नहीं मिले या इससे पहले उतर गई हूँ नीचे हम सब एग्जाक्ली मेरा क्वेश्चन है वह बहुत काफी पुब्लिक पुब्लिसिटी हुई थी उस वीडियो की तो आप डिलीड होगी जिसे वीडियो फिर आप इंस्ट्रग्राम पे लाइव आपका मतलब यू वर अबाउट टु क्राइए शुट से लाइट तो उस टाइम हम भी बहुत इमोशनल होगे थे कि आप हमें हमेशा साते रहे तो आपको उस टाइम ऐसे देखा तो आपने उस उस सिच्वेशन को उस उस सिच्वेशन को डील कैसे करा चाही बताऊं तो वो हालत मेरी नीचे जा रही थी क्योंकि उसके पीछे का जो स्ट्रेस है हम लिटरली रोज क्या कहते हैं यूट्यूब के साथ कॉल रख ले थे और मैं बिल्कूल ही नहीं सो रहा था मैं मेरे को नींदी नहीं आ रही थी उस वक्त क्योंकि वो यूस टाइम में भी ऑपरेट कर होगी तब हमने डिसाइड किया था कि हमें गाना नेकालना चाहिए यलकार क्योंकि वो ही एक अकेला तरीका था जहां पर अगर मैं एक और वीडियो वीडियो मनाता ना उस वक्त तो उसके चांसे थे कि वो भी डाउन हो जाए क्योंकि कुछ ना कुछ लोग उसमें से ढूं वो बहुत भयानक ताइम ताइम संदीप सर आपसे कोईशन में बताइये ना बहुत बेचैनी से पूछना चाहता हूं नहीं खराम से चैन से बूछिए बेचैनी से लेका पताइये तो एक बार मैंने अपकी शाइड कल के सेशन के बाद ही आप मैं जस्ट्रोल कर रहा था य आप से पूछना आता हूं कि इतने करोड़ों का आपको मंतली आप और कर सकते हो फिर भी किस विल्पावर से आप रिजेक कर रहे हो लगिक नॉमल परसन अगर मैं हूं मैं थाउजंस भी ना रिजेक कर हूं मनी किसको नीच यही होती है इस इस उस पे तो सर मैं आप से पू यहीं डिसकेशन चला था हमारा इसी के बारे में मैं शॉर्ट में बोल देता हूं जादा लंबा चोड़ा नहीं देखो जिन्दगी में न हर काम पैसे के लिए नहीं होता है जब मैंने सेशन करने शुरू करे थे तब मेरी एश थी अराउंड 31 and I was financially at a very good position at that point of time तो पैसा मुझे खुशी नहीं दे रहा था तो उस टाइम पे there was a kind of a void within यानि मेरे अंदर एक creator था वैसा creator नहीं जैसा आप समझते हो creator मतलब एक ऐसा creator था जो एक ऐसी दुनिया बनाना चाहता था जो अभी exist नहीं करती है एक ऐसी दुनिया जहां पर के सबके लिए उमीद हो सबके लिए एक positivity का एक source हो सबके लिए कुछ ऐसा हो कि अगर कोई इंसान नीचे गिर रहा है तो वो उसको देखे और वो एक दम से उठकर के खड़ा हो जाए वहां से मेरी शुरुआत होई थी और जब मैंने शुरुआत करी थी 11 साल पहले अगर आपने मेरा life changing seminar देखा हो जो मैंने 14 ग्रा स्केडियम में किया था जिस पे करीबन 8-10 जार लोग थे तो वहीं पर मैंने टिक्लेयर कर दिया था जिंदगी में कभी भी ना मैं आपसे एक रुपे लेने वाला हूँ ना एक रुपे लेने के बारे में सोचने वाला हूँ नाम रखने के पिष्छी logic क्या था? इसे जब पहले पहले जब होते थे तो लोग कहते थे ये पता नहीं कौन है यह अंग्रेजी नाम क्या है? फिर जाके देखते थे, फिर देखते थे, काता ही बहुत जोर से हिंदी, पेल रखे उसके अंदर, जों नाम है कैने रिका है? ये विदेशी नाम रखे, तुम देशी हरकते करो. Thank you so much for coming. Thank you so much for coming.